गेशास्वी जयसवाल इस फाइनली बेक, पूरे आदे सीजन, पूरा आदे एकसाद बोल रहा हूं मैं, आदे सीजन में हगने के बाद जयसवाल ने फाइनली कमबेक कर लिया है पढ़ने से याद आया हार्दिक पता था कि मुंबई की टीम के विच में लड़ाई चल रही लेकिन इतनी ज्यादा चल रही है यह नहीं पता था केज में केज चुटे जा रहे हैं हार्दिक भाई बूम्रा से पहले बोलिंग कर रहे हैं बहुत पुछवा था इस में शुरू से बात करते हैं मेच चुरू हुआ और वही सेम चीज ट्रेंड बोलने फिर से पहले वर में विकेट लेली अब तो इस चीज की आदत पड़ चु जल्दी आउट होगे ते कल भी जल्दी आउट होगे उस दिन भी सूर्या ऐसा का इसा ही कल भी हो गए इसा लग रहा था कि वह वाले मेच के हाईलाइट चला दी मूटा भी ने अब सूर्या का तो आपन सब को बताईए वह एक मैच छोड़के एक मेच में परफॉर्म करते जसमें परफॉर्म कर दिया है एक चुनाऊ में उतर जाते ना तो मौर्ःच को हरा दे एक बार का तो dar और especially वो last over केवल 3 विकेट लेके केवल 3 विकेट बोल नहीं केवल 3 रंस देके 3 विकेट लिये थे उन्होंने बोलिंग तो तगडी है इनकी लेकिन at the same time Mumbai के बेट समस भी कम नहीं भाई इतनी जल्दी जल्दी विकेट गरने के बाद भी 117 विकेट लिए थे इन्होंने रीजन तीलक वर्मा और नेहल वदेरा हाँ लोड आवेश का तो उन्रेबल मेंशन्स में नाम रहे गई क्योंकि लोड के बिना तीलक हो यहां विलक कोई कुछ नहीं कर पाता जिस तरीके साथ ट्रेंट बोल्ड और संदीप शर्मा ने खटा-खटा-खटा-खट लिए थे मुझे लगा था रायस्तान डेशों के अंदरी निप्टा देगीन लोड आवेश हैड अधर प्लैंस इत ना वेट तो हम लोग एमेस दोनीगा नहीं करते जितना इनका करना पड़ना था तो यह तीसर चोते नंबर पर आ जाते हैं और कल इनको जब नहीं आना था उन्होंने मॉंबद नभी को भी बेटिंग करने बेच दिया और फिर जब वो आए वो चले गए देखना एसे फों तो में आपको बताता हूं तो जिसा कि में आपको बता है कि बीच में एक दो मेचों में पांडिया ने बोलिंग करनी बन कर दीती लेकिन फिर अभी वर्ल्ड कप के लिए एक दो दिन पहले राहूल ड्रविद रोइच चर्मा और सिलेक्टरस के बीच में मीटिंग होई अगर हार्दीक पांडिया ने एपनी बोलिंग पे ध्यान नी दिया तो वही टीम में जगानी बन पए गए इनकी बैस बीच्टर कड़्िया और आपको तो पता ही है कि हार्दीक पांडिया का इगो कितना बड़ा है वह बोलिंग करने आया ना जोश में आया कि सीथा ड़े इसलिए बोल रहो हमें क्योंकि वो पहला वर करने आए उसमें दो तिन चोके खाए और फिर गायब भाई पूरे मेश में दीखे ही नी और फिर रोईद भाई ज्यादा प्रेसर वेसर डालने लगे होंगे तो मोटा भाई को बोलके बारिश करवा थी भाई सब कुछ सोचा था लेकिन IPL में बारिश आजेए कि ये कभी नी सोचा था लेकिन फिर होई बात है ना कि सोचा तो कभी ये भी नी था कि एमपायर वोड़ा भाई है तो मुम्किन है उपर से रोड रियान पराक बेटे जोहलग इसे ही चलता था तो पंद्रा वोल में निप्टा देंगे लोग तो बारिश काम तो आई वेसे बारिश के वेसे थोड़ा भूद मुमेंटम ब्रेक हो गया था जोज बटलर आउट हो गय थे लेकिन किसको फरक पड़ता है भई ये शस्वी जैसवाल फोम में आगय वापस आदा सीजन निकल गया था इनका हाल देखे मुझे तक बूदा ल ये केस तो चलो समझ में आता है कभी-कभी छूट जाता है लेकिन दो केच सच बतारों मैं जैसवाल तो 50 से ही खुश था सेंचुरी तो मोटा भाई ने कर वई ये गल बागी इतनी आसानी से भी नहीं बनी दी इनकी सेंचुरी जब ये 95 फ्रेंस के आसवास पहुचे तब फिर से बारिश शुरू होगी उस टाइम पे एक बस 10-11 दंस ही बच जाते तो अगर मेंच रूप तहाद तो वो वापस शुरू नहीं होने हला था ये नहों तो किसमत से बारिश आई नहीं और इनकी सेंचुरी बन गई और मुंबई हार गई